शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN News को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। नाग विदर्भ चेंबर ऑफ कॉमर्स द्वारा एन वी सी सी द्वारा व्यापार जगत पर लादे गए लाइसेंस राज का विरोध किया गया, जिसके चलते कल nagpur शहर का व्यापार पूरी तरह से बंद रहेगा। इस मौके पर व्यापारियों ने मनपा आयुक्त तुकाराम मुंडे को सख्त लफ्जों में चेतावनी दी।
भारत यह कृषि प्रधान देश है। इस देश की आर्थिक प्रणाली का जिम्मा व्यापारियों पर है। देश के व्यापारियों को आर्थिक रीढ़ की हड्डी भी कहा जाता है, लेकिन आए दिन देश के हो या फिर शहर के व्यापारियों पर कई नियमों को लेकर व्यापारियों का बिजनेस चौपट होते हुए नजर आ रहा है। शहर में corona महामारी ने अपने पांव पसारे हैं, जिसके चलते कई लोगों की मौतें हो चुकी हैं। corona का संक्रमण बढ़ा है। corona का संक्रमण रोकने के लिए मनपा प्रशासन द्वारा ऑड और इवन का फॉर्मूला बनाया गया है, जिस पर अब अमल हो रहा है। मनपा प्रशासन ने नए सिरे से लाइसेंस बनवाने के लिए व्यापारियों को हिदायत दी है, जिसका विरोध व्यापारियों ने पुरजोर तरीके से किया। मनपा द्वारा व्यापार जगत पर लादे गए लाइसेंस राज का विरोध शहर के नाग विदर्भ चेंबर ऑफ कॉमर्स की ओर से किया गया है। इस मौके पर व्यापारियों ने एक दिन का दुकान बंद करने का व्यापारियों से अपील की है। इस बारे में INBCN टीम को व्यापारियों ने जानकारी दी।
दर्शकों नमस्कार, इस समय में INBCN की टीम एन वी सी सी यानी नाग विदर्भ चेंबर ऑफ कॉमर्स के उन तमाम व्यापारियों की ओर आई हुई है और व्यापार जगत में इस समय में कुछ खलबली मची है। आखिरकार ऐसी क्या बात हुई कि जिसके चलते मनपा प्रशासन का विरोध किया जा रहा है, सरकार की नीतियों का विरोध किया जा रहा है, व्यापार में जो खलबली मची है वो जानने के लिए हम सीधा रुख करना चाहेंगे। इस समय हमारे साथ में अध्यक्ष अक्षय म्याड़ी जी है, उनसे जानना चाहेंगे। अश्विन जी, अश्विन जी ये बताएं कि जिस तरह से आपने कहा है कि एन एम सी द्वारा व्यापार जगत पर लादे गए लाइसेंस का, लाइसेंस राज का विरोध कहा गया है, इसमें कितनी सच्चाई है?
नहीं, इसमें पूर्ण रूप से सच्चाई है। आप भी जानते हैं कि आज के पहले किसी लाइसेंस लेने की ज़रूरत नहीं है। nagpur शहर में सत्ताईस सात को शासन की तरफ, अ, प्रशासन की तरफ से एक ऑर्डर निकला जिसमें हर व्यापारी को लाइसेंस लेना कंपलसरी किया गया है, जिसके तहत कई एन ओ सी लेना पड़ेगा। आज सरकार एक तरफ खिड़कियां कम कर रही है और ये कानून के तहत हमें कई खिड़कियों पर जाके एन ओ सीज लाना। एक तरफ माननीय प्रधानमंत्री जी बोलते हैं कि फेसलेस और फियरलेस होना चाहिए व्यापार करते समय आदमी, और वो उसके लिए प्रयासरत है। और यहाँ हम बीस साल पुराने पद्धति पे जाकर हम इंस्पेक्टर राज और वापस से फेयर का मान-, ये बनाना चाह रहे हैं माहौल।
भरतिया साहब, आप बताएं कि जिस प्रकार से ये जो लाइसेंस राज का जो आप विरोध कर रहे हो, क्या आपको ये नहीं लगता कि कई व्यापारियों की भी गलती है?
नहीं नहीं नहीं, आपने आ, आपका मेरा एकदम पूरा ऑब्जेक्शन है जो आपने शब्द का प्रयोग कर लिया, व्यापारियों की गलती। व्यापारी तो त्रस्त है, धंधा बंद करने के बाद भी प्रवासी मजदूरों को खाना खिला रहा है, झोपड़पट्टी में खाना खिला रहा है। ये एक नज़रिया व्यापारी के प्रति जो हो रहा है, ये कहीं ना कहीं शासन गलत भ्रम फैला रहा है। आज जो तकलीफ है ऑड एंड इवन, अरे दोनों तरफ की अगर दुकानें चालू रहेगी तो भीड़ बटेगी। व्यापारी को दुकान बंद करने के बजाय आप एडवाइजरी क्यों नहीं जाहिर करते कि भीड़ में लोग नहीं जाएं? लोगों को तो आप बोलते नहीं हैं। ये कौन सा सिस्टम है? हर व्यापारी को बोलना है कि तुम corona का टेस्ट कराओ, ये कौन सा सिस्टम आ गया? और जहाँ टेस्ट हो रहा है मुफ्त में, वहाँ बोर्ड लगा दिए कि व्यापारी का यहाँ टेस्ट नहीं होगा। तो क्या व्यापारी बाहर ऊपर से टपके क्या? हम, हम नागरिक नहीं क्या शहर के? ये पूरा व्यापारियों के विरुद्ध एक सुनियोजित षड्यंत्र करके एक मुहिम चलाई जा रही है और व्यापारी इसको बर्दाश्त नहीं करेगा। व्यापारी यहीं जन्मा है, यहीं कमाएगा, कर्मकांड यहीं है और यहीं मरेगा। ये अधिकारी आएंगे चार से आठ दस महीने के लिए, साल भर के लिए, यहाँ सत्यानाश करके चले जाएंगे और हम लोग इनको देखते रहेंगे। ऐसा हो नहीं सकता। खुला विरोध करेंगे और इसका तबादला हो, इसकी पूरी हम भरपूर ये करेंगे।
जिस प्रकार से आपने जो विरोध किया, लेकिन आपकी अगली रणनीति किस प्रकार की होंगी मनपा प्रशासन के अगेंस्ट में?
देखिए, सारे व्यापारी मिलके तैयार करेंगे, ये मेरी कोई रणनीति नहीं है। नाग विदर्भ चैम्बर ऑफ कॉमर्स यहाँ की संस्था है, पूरे विदर्भ की संस्था है। सारे व्यापारी बैठेंगे, नाग विदर्भ चैम्बर ऑफ कॉमर्स के अध्यक्ष की अध्यक्षता में ये कार्यक्रम होगा और जो भी लड़ाई करना होगा, हमारे पास पहले बहुत से तजुर्बे हैं, आंदोलन के तजुर्बे, महीनों महीनों आंदोलन किए हैं। तो अगर कोई शहर वासियों के साथ, व्यापारियों के साथ गलत व्यवहार करेगा तो व्यापारी को जवाब देना आता है।
महाराष्ट्र में इवन nagpur में गुमास्ता कानून ऑलरेडी पहले से लागू है और वो सब सभी व्यवसाय यहाँ पर उसका परिपालना कर रहे हैं, तो उसके बाद लाइसेंस की क्या ज़रूरत है? तो आज जो भी मनपा आयुक्त ने ये आदेश निकाला है कि सबको लाइसेंस व्यापारियों को लेना पड़ेगा, तो इसकी ज़रूरत ही नहीं है। तो ये जो व्यापार उद्योग को तंग करने की नीति जो लगाई गई है, ये हमें बर्दाश्त नहीं है। इसके विरोध में हम लोग 19 तारीख को बंद का आयोजन एक दिन का कर रहे हैं।
सर, ऐसा मानना है कि अ, अभी जो परिस्थिति चल रही है corona की वजह से, लोगों के एक्सपेक्टेशन ये रहता है कि सरकार से, एडमिनिस्ट्रेशन से हमको कुछ रिलीफ मिलेगा, कुछ उसमें कोई हमको फ़ायदा मिलेगा। उल्टा हम पे ये थोपा जा रहा है। ऐसा करने से हमारा बर्डन बढ़ रहा है, कम नहीं हो रहा है। तो ये एक तरह से सजा है, गलत है, ऐसा नहीं होना चाहिए।
आप सभी ने सब व्यापारी नेताओं की बात सुने।
जो मैंने आपको पहले कहा, मैं उसे वापस से वही सब चीज़ों को दोहराते हुए हम ये अनाउंस करते हैं कि उन्नीस तारीख को हमने एक दिन का सांकेतिक बंद अनाउंस करा है। मैं सभी व्यापारी भाइयों से गुजारिश करता हूँ कि आगे हमें सरकार राज, इंस्पेक्टर राज से बचना है तो कृपा करके कल एक दिन का आप बंद रखिए।
ये corona काल के अंदर में व्यापार की पहले ही बहुत ज़्यादा धज्जियाँ उड़ चुकी है और व्यापारी काफ़ी त्रस्त है। इसके बाद ये म्यूनसिपल कॉरपोरेशन द्वारा नए नए कानून ला करके और व्यापारियों की अड़चन बढ़ाना, उसके विरोध में कल उन्नीस तारीख को पूरा शहर के व्यापार बंद रहेगा। ये मैं nagpur चेंबर ऑफ कॉमर्स के प्रेसिडेंट के विष्णु पचेरी वाला।
देखिए, ऐसा है, मैं एक थोड़ा सा हटके एक पॉइंट बोलना चाहता हूँ। कोई भी नया कानून जब लाया जाता है तो कम से कम चार लोगों से चर्चा की जाती है, लोगों का कंसेंसस लिया जाता है। लेकिन यहाँ हम देख रहे हैं पिछले कुछ दिनों से कारपोरेशन के सम्माननीय कमिश्नर साहब अपने केबिन में बैठ के एक से एक, जिसको हम हिटलरशाही वाले निर्णय बोलेंगे, वो निर्णय किए जा रहे हैं और सिर्फ वो निर्णय व्यापारियों को और व्यापार को इस शहर से लंबा करने का काम उन्होंने किया। हमको तो ऐसा लग रहा है कि वो सुपारी लेके काम कर रहे हैं। बहुत सिंपल है, व्यापारी जिंदा रहेगा नहीं, उसका व्यापार जिंदा रहेगा नहीं अगर इस चीज़ का हम विरोध नहीं करेंगे। अगर दुकान का मालक और दुकान के नौकरों के corona टेस्टिंग ये करवा रहे हैं, हमें ये पूछना है कि ये इसके लिए इन्होंने कितने nagpur के प्राइवेट लैब्स के साथ हाथ मिलाया है। बहुत बड़ा स्कैम है, इसका पुरजोर विरोध होगा। या तो कॉरपोरेशन कमिश्नर को इस डिसीजन को पीछे लेना होगा, कॉरपोरेशन को ये डिसीजन पीछे लेना होगा, वो चाहे मेयर रहे चाहे कॉरपोरेशन कमिश्नर रहे, और नहीं तो व्यापारी इसको मानेंगे नहीं।
मैं Ramavtar Totla, Nagpur chamber of commerce के सचिव, इस corona महामारी के विशेष विशेषाधिकार का उपयोग करके कमिश्नर साहब जो ये कानून निकाले हैं, ये पहले सदन में पास होना चाहिए, फिर इसके पेपर में देना चाहिए कि भाई पब्लिक को क्या तकलीफ है, वो सजेशन लेने के बाद इन्होंने लागू करना चाहिए। ये जो लागू किया वो हिटलर शाही है, इसका चैम्बर विरोध करता है।
नमस्कार, मैं संजय के अग्रवाल, उपाध्यक्ष नाग विदर्भ चेंबर ऑफ कॉमर्स। देख के बड़ा आश्चर्य होता है कि कानून का अनुपालन कराने की जो व्यवस्था है कारपोरेशन की एडमिनिस्ट्रेशन, वो ही महाराष्ट्र म्युनिसिपल कॉरपोरेशन एक्ट के नियमों का पालन नहीं करते हुए इस तरीके के आदेश उन्होंने जारी करा है। आदेश जारी करने के बाद में जनरल हाउस के पास में जा रहे हैं कि इसके रूल पास करके दो हमारे को। बड़ी विडम्बना है। कानून का पालन कराने वाले अगर कानून का पालन नहीं करेंगे तो आम जनता और ट्रेडर्स क्या करेंगे? वो कुछ भी करे उनको ही माफ़ी मिलनी चाहिए।
तो आप थे एनवीसीसी के तमाम अधिकारी और पदाधिकारी जिन्होंने बखूबी और बेबाकी के साथ बात करते हुए ये कहा कि मनपा प्रशासन द्वारा जिस प्रकार से ये जो कामकाज किया जा रहा है, जिसके चलते व्यापारी को काफ़ी तकलीफें हो रही है, क्योंकि भारत देश का जो व्यापार है उसको रीढ़ की हड्डी कहा जाता है और इसी रीढ़ के हड्डी को खिलखिला करने का काम इस तरह से मनपा प्रशासन कर रही है और आने वाले दिनों में यदि मनपा प्रशासन इस बात बात की ओर ध्यान नहीं देती तो वो समय दूर नहीं जब पूरा व्यापार जगत सड़क पर उतरकर आंदोलन करते हुए नजर आएगा। अब देखना ये होगा कि मनपा प्रशासन इस ओर क्या स्टैंड लेती है और व्यापारी भी इस ओर किस दिशा में कामकाज करती है। एनवीसीसी कार्यालय से कैमरा पर्सन सुभाष बुटले के साथ संजय मीरे, INBCN news, nagpur.